Hello and welcome friends, आइए देखते हैं कि MS Access 2007 में हम किस प्रकार से दो या तीन टेबल्स को एक साथ relate करा सकते हैं, relationship create करा सकते हैं उन टेबल्स के अंदर, तो आइए देखते हैं कि ये कैसे होगा, पहले देखिए यहाँ पर तीन टेबल्स मैंने बना रखे हैं, there are three tables here, and the first table name is ST record, second table is student, and third table is was the result, ठीक है, तो इतने tables हमने बना रखे हैं पहले से, तो सबसे पहले ये जो ऊपर दिख रहा है, आपको इसको आप कर दीजे, close, यहाँ से आईए, इसको close करिए, second table को close करिए, और फिर यहाँ से भी इसको close कर दीजे, अब हम यह देखते हैं कि हमने records enter किया हैं या नहीं, इसमें सिर्फ एक record enter किया है हमने, ठीक है, यहाँ पर course ID आ रही है, course ID को हम यहाँ पर change करेंगे, यहाँ course ID है 101, ओके, इसके बाद second जो course ID है 102 है, और second student का address है, जो रहने वाला है, वो लखनो का रहने वाला है, तो यहाँ लखनो लिख दिया हमने, roll number 2 है इनका, औ ठीक है, और यह रहने वाले हैं, बलिया, ठीक है, तो यह लिख दिया हमने, तो यह roll number 3 है इनका, तो यह तीन चीजे हमने इसमें लिख दी है, अब उपर वाले table में देख लिजिए, आप तीन ही record है, तीन ही roll number है, इसमें student का name है, और father's name है, आप देख सकते हैं इसको, ठीक कीजिए, यहां पे पहला देवरिया, दूसरा लखनौ, तीसरा बलिया, तो city का नाम भी मैं यही दे देता हूँ, देवरिया, city, लखनौ city, and at last बलिया city दे देंगे नाम, ठीक है, यहां पर दिलिख देता हूँ, बलिया, city, ठीक है, यह लिख दिया हमने, तो इतना करने के बाद, यहां पर city की spelling सही कहलेंगे, इतना करने के बाद, यहां course ID देनी है, तो course ID हमारी थी 101, यानि 101, second course ID थी 102, यहां लिख देंगे 102, and third, जो course ID है, वो लिख देंगे 103, यहां name capital letters में होना चाहिए, you should know about punctuation, ओके, तो बल बन चुके हैं, यह watch the result, पहला record, student, second record, और यहां पर third record, यह तीन हमारे पास हैं, ठीक है, आईए अब इन तीनों को close करते हैं, यहां से आईए, और यहां पर close पे click कीजिए, यहां पर close पे click कीजिए, और यहां पर आईए, यहां पर भी close पे click कर दीजे आप, अब आपको कह जाना है, database tool में जाना है, और यहां relationship पे click करना है, तो यहां देखिए, यह तीनों display हो जाएंगे, show table के अंदर, अगर यह display नहीं भी होते हैं, तो भी आपको show table पे click करके display करा लेना होगा, जैसे, ठीक है, आप यहां queries को भी insert करा सकते हैं, यहां दोनों को भी insert करा सकते हैं, फिलाल मैंने tables ले हुए हैं, तो यहां सबसे पहले student record को insert कराते हैं, फिर यहां पे student को insert कराते हैं, और फिर यहां पे at last was the result को भी insert करा लेते हैं, इसको close कर देते हैं, close करने के बाद हम यह देखेंगे, कि common field इन दोनों में कौन कौन से हैं, तो यहां पे देखिए, role number इसमे role number है, इसको उठाएंगे, और इसके सामने ठीक लेया करके छोड़ देंगे, ठीक है, तो यह एक edit relationships का एक box open होगा, यहां पे click करिए आप, और create पे click कर दिए, तो यह देखिए, one to many relationship इसमें create हो गया, अब हमें क्या करना है, अब हमको इसमें इन दोनों में common field हुड़ना है, तो course ID इसमें common field हमें दिख रही है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इसको पकड़ेंगे, और यहां course ID के सामने लाकर के इसको छोड़ देंगे, ठीक है, यह जो table है, यहां से पकड़िए, और इसको लेया के यहां छोड़ दीजे, तो यहां पर फिर यह box display होगा, और display होने एक अब हम किसी भी table के अंदर जाएंगे, तो यहां पर plus का निशान दिखेगा आपको, देखिए, यहां पर plus का निशान शो हो रहा है, यहां पर click करिए आप, तो यह राम की पूरी detail दिख रही है आपको, यहां पर देख सकते हैं, आप, राम roll number one है, इसका student name राम है, और father's name, राम किशन लिखा हुआ है, उसके बाद इनकी course जो पढ़ रहा है, course की ID है 101, ठीक है, और यह कहां के रहने वाले हैं, उनका address है दिवरिया, ठीक है, इसी तरह से second student के spec click करेंगे हम, तो यहां पर इनकी पूरी total ID हमको दिख जाएगी, ठीक है, तो I hope की यह बात समझ में आ र सकते हैं, खीच करके इधर कर लीजे, तो यह बड़ा हो जाएगा टेबल, तो father's name है दुर्गेस, और यहां पर course ID 102 है, और student का address जो है, जहां पर दिया हुआ है, और third वाले का यहां से हम सर्च कर सकते हैं, तो यह तीनों का देखिए कितना असान है सर्च करना, ठीक है, अग यहां से आप क्लिक करके और इसको छोटा या summarize या इसको पूरा detail में भी देख सकते हैं, उमीद है कि यह बात आपको समझ में आ रही होगी, कि यह relationship, one to many relationship कैसे हम create करा सकते हैं, MS Access में, एक बात आपको ध्यान रखनी है कि हमेशा, tables को उपर से close करना होगा, जब relationship आप build हो student record है, तो यहां मैं लिख देता हूँ student detail, ठीक है, यहां पर मैंने लिख दिया student detail, ओके, यहां बीच में gap create करेंगे, और हम इसका color भी change कर सकते हैं, कैसे change करेंगे, यहां पर इसको रखेंगे, और यहां पर जाकर के यहां से color हम change कर लेंगे, तो यहां पर देख सकते हैं, यह color भी change हो गया तो जैसा कि देख सकते हैं कि अभी हम form view में हैं और यहाँ पर हमने जो relationship create कराया है वो यहाँ पर हमें दिख रही है जैसे suppose कीजिए यह राम है और राम का role number one है इनके fathers का name है राम किशन और enrollment ID यहाँ पर दिख रही है और यहाँ city दिख रही है और यहाँ पर course ID भी दिख रही है और यहाँ पर student का address भी दिख रही है यानि तीनो tables combine हो चुके हैं मैं आपको अलग-अलग उन tables के बारे में दिखाता हूँ देखें फिर से यह वो tables हैं जिनको हमने combine कराया था मैं इसको अलग-अलग करके दिखाता हूँ तब आपको समझ में आएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक table है ठीक है और इस table का नाम student record है यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें role number है student name है father's name है जो second table हमारे पास है उसका नाम है student तो यहाँ पर उसमें role number है course ID है student ID है आप देख सकते हैं इसको और third है watch result है course ID है ठीक है तो जब हम इनको combine करवाया हमने तो यहां पर देखिए यह combine करवाने के बात की बात है यहां पर देखिए यह form view में आ चुके हैं हम तो यहां पर role number student name father's name आपको देखी रहा होगा course ID देखी रही है student का address देखी रहा है enrollment ID और city दिख रही है तो इस प्रकार से हम दो या अधिक tables को भी relationship create करा सकते हैं create कराने के फाइदे जो हैं वो बहुत सारे हैं अब जैसे एक फाइदा तो आपको दिखी रहा है कि एक ही साथ आप सारे records को एक जगा आप देख सकते हैं यह सबसे बड़ा देखिएगा और हमारे चैनल को like और subscribe करें thank you for watching this video तो जैसा कि देख सकते हैं कि अभी हम form view में हैं और यहाँ पर हमने जो relationship create कराया है वो यहाँ पर हमें दिख रही है जैसे support कीजिए यह राम है और राम का role number one है इनके father's का name है राम किशन और enrollment ID यहाँ पर दिख रही है और यहाँ city दिख रही है और यहाँ पर course ID भी दिख रही है और यहाँ पर student का address भी दिख रही है यानि तीनो tables combine हो चुके हैं मैं आपको अलग-अलग उन tables के बारे में दिखाता हूँ देखिए फिर से यह वो tables हैं जिनको हमने combine कर आया था मैं इसको अलग-अलग करके दिखाता हूँ तब आपको समझ में आएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह एक table है ठीक है और इस table का नाम student record है यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें roll number है student name है father's name है जो second table हमारे पस है उसका नाम है student तो यहाँ पर उसमें roll number है course ID है student ID है आप देख सकते हैं इसको और third है watch result तो इसमें enrollment ID है city है course ID है ठीक है तो जब हम इनको combine करवाया हमने तो यहाँ पर देखिए यह combine करवाने कि बात की बात है यहाँ पर देखिए यह form view में आ चुके हैं हम तो यहाँ पर roll number student name father's name आपको देखी रहा होगा course ID देखी रही है student का address देखी रहा है enrollment ID और city देख रही है तो इस प्रकार से हम दो या अधिक tables को भी relationship create करा सकते हैं create कराने के फाइदे जो है वो बहुत सारे ह अब जैसे एक फाइदा तो आपको देखी रहा है कि एक ही साथ आप सारे records को एक जगा आप देख सकते हैं यह सबसे बड़ा फाइदा है student का यहाँ पे हम सब कुछ देख पा रहे हैं पूरा detail देख पा रहे हैं यह सबसे बड़ा फाइदा है relationship create कराने का तो उमीद है कि यह